हेलो एवरीवन, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel awadh study iq में। दोस्तों, आज की क्लास में हम GK के कुछ महत्वपूर्ण मिसलेनियस क्वेश्चन को करेंगे जो कि आने वाले सभी वनडे एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। इसकी पीडीएफ आपको हमारे telegram channel awadh study iq पे मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास का पहला क्वेश्चन है हमारा, किसने रक्षाबंधन की शुरुआत बंगाल विभाजन के विरुद्ध एकता प्रदर्शित करने के लिए किया था? इसका सही आंसर हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर। अगला क्वेश्चन है, भारत और चीन के मध्य सीमा रेखा का निर्धारण किस वर्ष किया गया? इसका सही आंसर हो जाएगा 1914 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस आंदोलन के दौरान तिरंगा में चरखा को दर्शाया गया? इसका आंसर हो जाएगा असहयोग आंदोलन के दौरान। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत के सबसे लोकप्रिय खेल क्रिकेट को किस राजनेता ने अंग्रेजों का खेल कहकर उसकी निंदा की थी? इसका आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, पंजाब का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय कब हुआ? तो अठारह सौ उनचास ईस्वी में। अठारह सौ उनचास ईस्वी में पंजाब का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हुआ था। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस वायसराय ने भारत में पहली बार ऐतिहासिक इमारतों की सुरक्षा एवं मरम्मती की ओर ध्यान दिया था? तो इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड कर्जन ने। लॉर्ड कर्जन ने पहली बार भारत में ऐतिहासिक इमारतों की सुरक्षा एवं मरम्मती की ओर ध्यान दिया था। अगला क्वेश्चन है, बक्सी जंगबंधु किस विद्रोह का नेता था? इसका सही आंसर हो जाएगा पाइक विद्रोह का। अगला क्वेश्चन है, 1781 में वारन हेस्टिंग्स ने मुस्लिम शिक्षा के विकास के लिए प्रथम मदरसा कहाँ स्थापित किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा कलकत्ता में। अगला क्वेश्चन है, फ्रांसीसियों का भारत में मुख्य व्यापारिक केंद्र कहाँ था? इसका सही आंसर हो जाएगा पांडिचेरी में। पांडिचेरी में फ्रांसीसियों का भारत में मुख्य व्यापारिक केंद्र था। अगला क्वेश्चन है हमारा, दीवान वेलुथम्मी किस विद्रोह का नेता था? इसका सही आंसर हो जाएगा थम्पी विद्रोह का। अगला क्वेश्चन है हमारा, लक्ष्मीबाई ने किसकी सहायता से ग्वालियर पर अधिकार किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा तात्या टोपे की सहायता से। अगला क्वेश्चन है, अली मुसलियार किस विद्रोह का नेता था? इसका आंसर हो जाएगा मोपला विद्रोह का।
अगला क्वेश्चन है हमारा, किस बिल के पास होने के विरोध में बटुकेश्वर दत्त और भगत सिंह ने सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में बम फेंके थे? इसका सही आंसर हो जाएगा पब्लिक सेफ्टी बिल के विरोध में फेंके थे। अगला क्वेश्चन है, भारत का वयोवृद्ध व्यक्ति grand old man of India के नाम से कौन मशहूर हुए थे? इसका आंसर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी को भारत का वयोवृद्ध व्यक्ति कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम किसने होम रूल लीग की स्थापना की थी? इसका आंसर हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, मराठी समाचार पत्र इंदु प्रकाश का प्रकाशन किसने किया था? इसका आंसर हो जाएगा रानाडे ने। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने भारत में सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किया था? इसका आंसर हो जाएगा चंपारण में। अगला क्वेश्चन है हमारा, बंगाली समाचार पत्र का प्रकाशन किसने प्रारंभ किया था? इसका आंसर है एस एन बनर्जी ने, यानी सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय पटना का कमिश्नर कौन था? इसका आंसर है विलियम टेलर। अगला क्वेश्चन है, कौन पहले एक क्रांतिकारी थे जो बाद में एक योगी और दार्शनिक बन गए? तो इसका सही आंसर है अरविंद घोष। अगला क्वेश्चन है, बंगाल के किस कवि के अनुसार प्लासी के युद्ध के बाद भारत के लिए शाश्वत दुख की काली रात का आरंभ हुआ? इसका सही आंसर है नवीन चंद्र सेन के अनुसार। अगला क्वेश्चन है, पंजाब में सिख राज का संस्थापक कौन था? इसका आंसर हो जाएगा रणजीत सिंह। अगला क्वेश्चन है, किस आंदोलन के दौरान चितरंजन दास ने अपनी वकालत छोड़ दी थी? इसका सही आंसर है असहयोग आंदोलन के दौरान। अगला क्वेश्चन है हमारा, राजस्थान की किस जनजाति में गांधी जी के असहयोग आंदोलन में भाग लिया था? इसका सही आंसर है मीणा जनजाति ने। अगला क्वेश्चन है, सिद्धू और कान्हू किस विद्रोह के प्रसिद्ध नेता थे? इसका आंसर है संथाल विद्रोह। अगला क्वेश्चन है, बंगाल के किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में सरकारी खजाना मुर्शिदाबाद से कलकत्ता स्थानांतरित किया गया था? इसका आंसर हो जाएगा वारेन हेस्टिंग्स के समय में। अगला क्वेश्चन है, किसकी मृत्यु 1 अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन के प्रारंभ होने के दिन ही हो गई थी? इसका आंसर हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक की। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय शासक ने आधुनिक तर्ज पर विदेशों में अपना दूतावास खोला था? इसका आंसर हो जाएगा टीपू सुल्तान ने।
अगला क्वेश्चन है, रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या था? इसका सही आंसर हो जाएगा मणिकर्णिका। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन में दिल्ली का सैन्य नेतृत्व किसने किया था? इसका आंसर हो जाएगा बख्त खान ने। अगला क्वेश्चन है, किस ब्रिटिश कमांडर ने झांसी की रानी लक्ष्मीबाई को हराया था? इसका आंसर हो जाएगा ह्यूरोज ने। अगला क्वेश्चन है, किस सिख गुरु अमृतसर नगर की स्थापना की थी? इसका आंसर हो जाएगा गुरु अमरदास ने। गुरु अमरदास ने अमृतसर नगर की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, अंतिम मुगल बादशाह कौन था? इसका आंसर हो जाएगा बहादुर शाह द्वितीय। अगला क्वेश्चन है, मरियाह बलि प्रथा कब बंद की गई? इसका आंसर हो जाएगा अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, डैनिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किस वर्ष की गई? इसका आंसर हो जाएगा सोलह सौ सोलह ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, पाप से डरो पापी से नहीं किसकी उक्ति है? इसका आंसर है महात्मा गांधी की उक्ति है। अगला क्वेश्चन है हमारा, मद्रास में किसने the folklores of southern India प्रकाशित किया? इसका उत्तर है नटेसा शास्त्री ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, करम शाह किस विद्रोह से संबंधित था? इसका आंसर है पागलपंथी विद्रोह से संबंधित था। अगला क्वेश्चन है, किस जनजाति ने मानव बलि प्रथा का निषेध करने के कारण अंग्रेजों के विरुद्ध विरोध प्रकट किया था? इसका आंसर है खोंड जनजाति ने। अगला क्वेश्चन है, शिमला का सन्यासी हर्मिट ऑफ शिमला किसे कहा जाता है? इसका आंसर है ए ओ ह्यूम को। अगला क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? इसका आंसर है दादा भाई नौरोजी ने। अगला क्वेश्चन है, राजा राम मोहन राय की समाधि कहाँ स्थित है? इसका आंसर है ब्रिटिश इंग्लैंड में। अगला क्वेश्चन है हमारा, मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस कब मनाया था? इसका आंसर है बाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस अधिनियम की प्रमुख विशेषता प्रांतीय स्वायत्तता थी? इसका आंसर हो जाएगा भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस। अगला क्वेश्चन है हमारा, एम एन राय द्वारा उन्नीस सौ पैंतालीस में कौन सी योजना निर्मित की गई? इसका आंसर है जन योजना। अगला क्वेश्चन है, किसे बिना ताज का बादशाह कहा जाता है? इसका आंसर हो जाएगा सुरेंद्रनाथ बनर्जी को। भारत का पहला समाचार पत्र कौन सा था? इसका आंसर है बंगाल गजट।
अगला क्वेश्चन है हमारा, किस वायसराय के शासनकाल की सबसे प्रमुख घटना अठारह सौ सत्तावन का विरोध थी? तो लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल की सबसे प्रमुख घटना अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह थी। अगला क्वेश्चन है, किस वायसराय का संबंध ब्रेकडाउन प्लान से था? इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड वेवेल का। तात्या टोपे का मूल नाम क्या था? इसका सही आंसर हो जाएगा रामचंद्र पांडुरंग। अगला क्वेश्चन है हमारा, मुंडा विद्रोह का नेता कौन था? इसका आंसर है बिरसा मुंडा। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस वायसराय के कार्यकाल में 1916 ईस्वी में पूना में महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी? इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड चेम्सफोर्ड के कार्यकाल में। अगला क्वेश्चन है हमारा, अमृतसर के स्वर्ण मंदिर में किसने स्वर्ण गुंबद बनवाया था? इसका आंसर हो जाएगा रणजीत सिंह ने। अगला क्वेश्चन है, रैयतवाड़ी व्यवस्था किनके द्वारा प्रस्तावित व्यवस्था थी? इसका सही आंसर हो जाएगा रीडियो मुनरो द्वारा। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस गवर्नर जनरल ने तोपखाने का मुख्यालय कलकत्ता से मेरठ हस्तांतरित किया था? इसका सही आंसर हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी ने। अगला क्वेश्चन है, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की किसने स्थापना की थी? इसका आंसर हो जाएगा विलियम जोन्स ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? इसका आंसर हो जाएगा कॉर्नवालिस। अगला क्वेश्चन है हमारा, मेरी नीति जब मैं भारत आया हूँ कांग्रेस को नपुंसक बना रही है, यह कथन किसका है? तो यह कथन लॉर्ड कर्जन का है। अगला क्वेश्चन है हमारा, साइमन कमीशन कब नियुक्त हुआ? इसका आंसर हो जाएगा 1927 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है हमारा, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कहाँ हुआ था? इसका सही आंसर हो जाएगा लंदन में। अगला क्वेश्चन है हमारा, रोलेट एक्ट के विरोध में लगान न देने का आंदोलन करने वाले का सुझाव किसने दिया था? इसका सही आंसर है स्वामी श्रद्धानंद ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस वायसराय के कार्यकाल में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध हुए? इसका आंसर हो जाएगा वारेन हेस्टिंग्स के कार्यकाल में। अगला क्वेश्चन है हमारा, महात्मा गांधी की आर्थिक विचारधारा से प्रेरित होकर किसने उन्नीस सौ चालीस, सॉरी, चौवालीस ईस्वी में गांधीवादी योजना का निर्माण किया? इसका सही आंसर हो जाएगा श्रीमन नारायण ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, बाल गंगाधर तिलक ने किसे भारत का हीरा कहा है? इसका सही आंसर हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले को। अगला क्वेश्चन है हमारा, लॉर्ड विलियम बेंटिंक किस एक्ट के तहत भारत का गवर्नर जनरल बना था? इसका आंसर हो जाएगा 1833 के चार्टर अधिनियम एक्ट द्वारा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में न्यायिक व्यवस्था किसने लागू की थी? इसका आंसर हो जाएगा कॉर्नवालिस ने।
अगला क्वेश्चन है हमारा, किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था? तो इसका सही आंसर होगा वारेन हेस्टिंग्स के ऊपर। रणजीत सिंह किस मिसल से संबंधित थे? इसका आंसर होगा सुकर चकिया मिसल से। अगला क्वेश्चन है हमारा, महात्मा गांधी को चंपारण आने का न्योता किसने दिया था? इसका सही आंसर होगा राजकुमार शुक्ल ने। यहाँ पर राइटिंग मिस्टेक थी। अगला क्वेश्चन है हमारा, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो इसका सही आंसर है बम्बई में। अगला क्वेश्चन है, नील विद्रोह से संबंधित पुस्तक नील दर्पण के लेखक कौन है? इसका आंसर हो जाएगा दीनबंधु मित्र ने। अगला क्वेश्चन है, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस AITUC की स्थापना कब हुई? इसका आंसर है 1920 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है हमारा, हिंदू पैट्रियाट का प्रकाशन कलकत्ता में किसके द्वारा आरंभ किया गया? इसका आंसर हो जाएगा गिरीश चंद्र घोष के द्वारा। अगला क्वेश्चन है हमारा, दिगंबर और विष्णु विश्वास किस आंदोलन के नेता थे? इसका आंसर हो जाएगा नील आंदोलन के। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्लासी की लड़ाई में सिराजुद्दौला किसके द्वारा पराजित किया गया? इसका आंसर हो जाएगा रॉबर्ट क्लाइव द्वारा। अगला क्वेश्चन है हमारा, 1921 ईस्वी में स्थापित प्रेस कमेटी का अध्यक्ष किसे चुना गया? इसका उत्तर होगा तेज बहादुर सप्रू को। अगला क्वेश्चन है, सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो इसका आंसर होगा चितरंजन दास। अगला क्वेश्चन है, भारत को आज़ादी कब मिली थी? तो 15 अगस्त 1947 को। अगला क्वेश्चन है, सर सैयद अहमद खान द्वारा गठित किस संस्था द्वारा अंग्रेजी पुस्तकों का उर्दू में अनुवाद किया जाता था? इसका आंसर हो जाएगा साइंटिफिक सोसाइटी द्वारा। अगला क्वेश्चन है, भगत सिंह की मुखबरी करने के कारण फणींद्र घोष की हत्या किसने की थी? इसका आंसर हो जाएगा वैकुंठ शुक्ल ने। अगला क्वेश्चन है, भारतीय स्वाधीनता प्राप्ति के समय महात्मा गांधी कांग्रेस के किस पद पर थे? इसका सही आंसर हो जाएगा कांग्रेस के सदस्य भी नहीं थे। उस समय महात्मा गांधी कांग्रेस के सदस्य भी नहीं थे। अगला क्वेश्चन है, बाल गंगाधर तिलक ने होम रूल लीग की स्थापना कब की थी? इसका आंसर हो जाएगा 1916 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन को किस अन्य नाम से जाना जाता है? इसका आंसर है अगस्त क्रांति के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजों का पेंशनर बनने वाला पहला मुगल बादशाह कौन था? इसका आंसर है शाह आलम द्वितीय।
अगला क्वेश्चन है हमारा, इंडिया हाउस की स्थापना किसने की थी? तो इसका आंसर है श्यामजी कृष्ण वर्मा ने इंडिया हाउस की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1888 में इंडियन पैट्रियाटिक एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? इसका सही आंसर है सर सैयद अहमद खान ने 1888 में इंडियन पैट्रियाटिक एसोसिएशन की स्थापना की। अगला क्वेश्चन है, किस कमीशन ने 1926 ईस्वी में केंद्रीय बैंक की स्थापना की सिफारिश की थी? इसका आंसर है हिल्टन यंग कमीशन ने 1926 में केंद्रीय बैंक की स्थापना की सिफारिश की थी। अगला क्वेश्चन है हमारा, डॉक्टर राजेंद्र प्रदेश को सॉरी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को देश रत्न की उपाधि किसने दी थी? इसका आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, 1944 ईस्वी में मुंबई के प्रमुख आठ उद्योगपतियों द्वारा पंद्रह वर्षीय सूत्रबद्ध योजना का नाम क्या था? इसका आंसर है बॉम्बे प्लान। अगला क्वेश्चन है, सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद फौज की कमान किस वर्ष संभाली थी? इसका आंसर है उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में आज़ाद हिंद फौज की कमान संभाली थी। अगला क्वेश्चन है हमारा, महाराष्ट्र में शिवाजी उत्सव मनाने का श्रेय किसको है? इसका आंसर है बाल गंगाधर तिलक को, शिवाजी उत्सव। अगला क्वेश्चन है, खिलाफत कमेटी का गठन किस वर्ष और कहाँ किया गया था? इसका आंसर होगा 1920 ईस्वी में मुंबई में खिलाफत कमेटी का गठन किया गया था। अगला क्वेश्चन है, औपचारिक रूप से आईएनए की स्थापना कब हुई थी? इसका आंसर है सितंबर 1942 को आईएनए की स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस वर्ष अंग्रेजों ने भारत में डच शक्ति को पूर्ण रूप से नष्ट कर दिया? इसका सही आंसर होगा सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है हमारा, बिहार सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक कहाँ हुई थी? इसका आंसर हो जाएगा पटना में। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस वायसराय के कार्यकाल में साइमन कमीशन भारत आया था? इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड इरविन के कार्यकाल में साइमन कमीशन भारत आया था। अगला क्वेश्चन है हमारा, विदेश में प्रथम स्वतंत्र भारतीय सरकार किसने स्थापित किया था? इसका आंसर हो जाएगा राजा महेंद्र प्रताप ने। अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजों के विरुद्ध किस विद्रोह में राजनीति के अधिक कृषकों की पृष्ठभूमि महत्वपूर्ण थी? इसका आंसर हो जाएगा सतनामी विद्रोह में। अगला क्वेश्चन है हमारा, अंग्रेजों ने मद्रास में एक किला का निर्माण किस वर्ष कराया था? इसका आंसर होगा 1640 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है हमारा, लॉर्ड डलहौजी की व्यक्तिगत सिद्धांत के द्वारा किस राज्य का विलय सर्वप्रथम किया गया? तो इसका आंसर है सतारा।
सतारा को 1848 ईस्वी में सबसे पहले अंग्रेजी राज में विलय किया गया था। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस गवर्नर जनरल ने सेना का मुख्यालय कलकत्ता से शिमला स्थानांतरित किया? इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, उत्तरी भारत में भूमिकर व्यवस्था का प्रवर्तक किसे माना जाता है? इसका आंसर है मार्टिन वर्ड को। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस डिस्पैच को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? इसका आंसर है वुड डिस्पैच को। अगला क्वेश्चन है, अवध में असहयोग आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? इसका आंसर हो जाएगा बाबा रामचंद्र ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, मद्रास में अंग्रेजों द्वारा स्थापित किला क्या कहलाता है? इसका आंसर हो जाएगा Saint George, Fort Saint George. अगला क्वेश्चन है, मैडम कामा कहाँ से वंदे मातरम पत्र प्रकाशित करती थी? इसका आंसर है पेरिस से। अगला क्वेश्चन है, श्यामजी कृष्ण वर्मा इंडियन सोशलिस्ट पत्र का प्रकाशन कहाँ से करते थे? इसका आंसर है लंदन से। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के अनुपूरक हैं? इसका आंसर हो जाएगा मैकावियर ने। अगला क्वेश्चन है, प्रथम गुजराती अखबार कौन सा था? इसका आंसर होगा बॉम्बे समाचार। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस वायसराय के शासनकाल में मुस्लिम लीग की स्थापना की गई थी? इसका आंसर होगा लॉर्ड मिंटो के शासनकाल में। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में पहली बार जाति आधारित जनगणना किस वर्ष की गई थी? इसका आंसर होगा 1931 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है हमारा, विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना किसने की थी? इसका आंसर है लॉर्ड कर्जन ने 1902 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1905 में ब्रिटिश भारत का सबसे बड़ा प्रांत कौन सा था? इसका आंसर है बंगाल। अगला क्वेश्चन है, किस वायसराय के कार्यकाल में 1856 ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित हुआ? इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग के कार्यकाल में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित हुआ था। अगला क्वेश्चन है हमारा, पुलिस आयोग की स्थापना किसने की थी? इसका आंसर है लॉर्ड कर्जन ने। अगला क्वेश्चन है, किस वायसराय ने चाय, असम एवं काफी नीलगिरी की कृषि को प्रोत्साहित किया था? इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में जनगणना का क्रमवार आकलन कब से प्रति दस वर्ष के अंतराल पर किया जा रहा है? इसका आंसर होगा 1881 ईस्वी से। अगला क्वेश्चन है, हैदराबाद के स्वतंत्र राज्य की स्थापना 1724 ईस्वी में किसने की थी? इसका आंसर हो जाएगा चिनकिलिच खां ने।
अगला क्वेश्चन है हमारा, हुसैनाबाद हुसैनाबाद नगर की स्थापना किसने की थी? इसका आंसर हो जाएगा हुसैन निजाम शाह द्वितीय ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस सिख गुरु का जन्म पटना में हुआ था? इसका सही आंसर होगा गुरु गोविंद सिंह का जन्म जो है पटना में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, सिखों के संघ संगठन खालसा पंथ का प्रवचन किसने किया था? एक आंसर होगा गुरु गोविंद सिंह ने ये खालसा पंथ का परिवर्तन किए थे। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस जनजातीय नेता ने अपने को भगवान का दूत कहा था? इसका आंसर हो जाएगा बिरसा मुंडा ने। अगला क्वेश्चन है, कौन बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल था? इसका आंसर होगा वारेन हेस्टिंग्स। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस विद्रोह के कारण छोटा नागपुर अधिनियम 1908 बनाया गया? इसका आंसर हो जाएगा मुंडा विद्रोह के कारण अधिनियम 1908 बनाया गया। अगला क्वेश्चन है हमारा, मुंडा जनजाति और आदिवासियों को क्या कहती थी? इसका आंसर होगा दीकू कहती थी। मुंडा जनजाति आदिवासियों को दीकू कहती थी। अगला क्वेश्चन है हमारा, सिंगापुर में आज़ाद हिंद फौज का नेतृत्व किसने संभाला था? इसका आंसर हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने में भगत सिंह का साथी कौन था? इसका आंसर हो जाएगा बटुकेश्वर दत्त। अगला क्वेश्चन है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? इसका आंसर हो जाएगा लंदन में। अगला क्वेश्चन है हमारा, लॉर्ड डलहौजी ने लोक निर्माण विभाग की स्थापना किस वर्ष की थी? इसका आंसर हो जाएगा अठारह सौ चौवन ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, किस गवर्नर जनरल ने भारत में पृथक रूप से पहली बार सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना की थी? इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी ने भारत में पृथक रूप से पहली बार सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, किस आंदोलन के दौरान तिरंगा में चरखा को दर्शाया गया था? इसका आंसर हो जाएगा असहयोग आंदोलन के दौरान। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसके कार्यकाल में 1809 ईस्वी में महाराजा रणजीत सिंह के साथ अमृतसर की संधि हुई थी? इसका आंसर होगा लॉर्ड मिंटो प्रथम के शासनकाल में। अगला क्वेश्चन है, बंगाल में फ्रांसीसियों द्वारा सर्वप्रथम कौन सी बस्ती बसाई गई थी? इसका आंसर हो जाएगा चंद्रनगर में।
अगला क्वेश्चन है, फ्रांसीसी गवर्नर के रूप में डुप्ले भारत किस वर्ष आया था? तो इसका आंसर होगा 1742 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है हमारा, अखिल भारतीय अस्पृश्यता संघ की स्थापना किसने की थी? इसका आंसर होगा महात्मा गांधी ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस फ्रांसीसी ने पांडिचेरी को बसाया था? इसका आंसर हो जाएगा फ्रैंक मार्टिन ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, पश्चिमी भारत में किसे सांस्कृतिक पुनर्जागरण का अग्रदूत कहा जाता है? इसका आंसर हो जाएगा महादेव गोविंद रानाडे को। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के किस समाज सुधारक को लोकहितवादी कहा जाता है? इसका आंसर हो जाएगा गोपाल हरि देशमुख। अगला क्वेश्चन है हमारा, जनजातीय लोगों के संबंध में आदिवासी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? इसका आंसर हो जाएगा ठक्कर बापा ने। अगला क्वेश्चन है, वर्ष अठारह ईस्वी में कलकत्ता में मोहम्मडन एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? इसका आंसर हो जाएगा अब्दुल लतीफ़ ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में बिहार में 15 जुलाई अठारह सौ सत्तावन से 20 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन तक कहाँ केंद्र था? इसका आंसर हो जाएगा जगदीशपुर में, और यहाँ का नेतृत्व कुंवर सिंह ने संभाला था। अगला क्वेश्चन है हमारा, पटना में अठारह सौ सत्तावन के विरुद्ध का स्थानीय नेता कौन था? इसका आंसर हो जाएगा अब्दुल बारी। अगला क्वेश्चन है, नामधारी आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा बाबा राम सिंह ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, वासुदेव बल्लभ फड़के ने किस शासन आंदोलन का नेतृत्व किया था? इसका आंसर हो जाएगा रामोसी आंदोलन का। अगला क्वेश्चन है हमारा, नाई धोबी बंद आंदोलन किस क्षेत्र से हुआ था? इसका आंसर हो जाएगा अवध में। अगला क्वेश्चन है हमारा, अमृत बाजार पत्रिका का प्रकाशन किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? इसका आंसर हो जाएगा अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसने सत्यार्थ प्रकाश की रचना की थी? इसका आंसर होगा स्वामी दयानंद सरस्वती ने। लास्ट क्वेश्चन है हमारा आज का, दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? इसका आंसर हो जाएगा मूल शंकर। तो अकबर की राजभाषा का नाम फारसी था। अगला क्वेश्चन है, अकबर के प्रसिद्ध शस्त्र संग्रह का क्या नाम था?
सिराजे मुगलिया था। अगला क्वेश्चन है, सत्रहवीं शताब्दी की शुरुआत में मुगल सम्राट कौन था? इसका आंसर हो जाएगा जहांगीर। अगला क्वेश्चन है, जहांगीर किस वर्ष गद्दी पर बैठा था? तो जहांगीर 1605 ईस्वी में गद्दी पर बैठा था। अगला क्वेश्चन है, जहांगीर के शासनकाल में कौन सा शहर मुगल साम्राज्य की राजधानी था? इसका आंसर हो जाएगा आगरा। अगला क्वेश्चन है, जहांगीर के शासनकाल में किस यूरोपीय राष्ट्र से घनिष्ठ संबंध थे? इसका आंसर हो जाएगा इंग्लैंड से। अगला क्वेश्चन है, जहांगीर के पिता कौन थे? तो जहांगीर के पिता अकबर थे। अगला क्वेश्चन है, जहांगीर की माँ कौन थी? इसका आंसर हो जाएगा मरियम उज जमानी। अगला क्वेश्चन है, कौन सा मुगल बादशाह इस्लामी कानून के सख्त पालन के लिए जाना जाता था? इसका आंसर हो जाएगा जहांगीर। अगला क्वेश्चन है, जहांगीर की पहली पत्नी और सबसे प्रभावशाली पत्नी कौन थी? इसका आंसर हो जाएगा मेहरुन्निसा। अगला क्वेश्चन है, जहांगीर के शासनकाल में मुगल सेना का सेनापति कौन था? इसका आंसर हो जाएगा खुसरो खान। अगला क्वेश्चन है, जहांगीर के शासनकाल में मुगल ग्रैंड वजीर कौन था? इसका आंसर हो जाएगा आसफ खान। अगला क्वेश्चन है, कौन सा मुगल बादशाह कला और स्थापत्य कला के प्रति अपने प्रेम के लिए जाना जाता था? इसका आंसर हो जाएगा जहांगीर। अगला क्वेश्चन है, कौन सा मुगल सम्राट अन्य धर्मों के प्रति अपनी सहिष्णुता के लिए जाना जाता था? इसका आंसर हो जाएगा जहांगीर। अगला क्वेश्चन है, इस मुगल सम्राट ने भू राजस्व की एक प्रणाली लागू की जिसे जब्त कहा जाता था? इसका आंसर हो जाएगा जहांगीर। कौन सा मुगल सम्राट साहित्य और कविता में अपनी रुचि के लिए जाना जाता था? तो जहांगीर जाना जाता था। अगला क्वेश्चन है, जहांगीर के शासनकाल में दक्कन क्षेत्र का मुगल गवर्नर कौन था? इसका आंसर हो जाएगा महावत खान। अगला क्वेश्चन है, किस मुगल बादशाह के अपने पुत्र खुसरो के के साथ उतार चढ़ाव भरे संबंध थे? इसका आंसर हो जाएगा जहांगीर। अगला क्वेश्चन है, जहांगीर के शासनकाल में गुजरात का मुगल गवर्नर कौन था? इसका आंसर हो जाएगा प्रिंस खुर्रम और बाद में शाहजहां थे। अगला क्वेश्चन है, जहांगीर के शासनकाल में पंजाब क्षेत्र का मुगल गवर्नर कौन था? तो महावत खान थे। अगला क्वेश्चन है, कौन सा मुगल बादशाह शराब और अफीम के लिए अपने शौक के लिए जाना जाता था? इसका आंसर हो जाएगा जहांगीर। अगला क्वेश्चन है, ताजमहल का निर्माण किसने करवाया था? इसका आंसर हो जाएगा शाहजहां ने। अगला है, लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? तो, तो शाहजहां ने करवाया था। अगला क्वेश्चन है, ताजमहल के निर्माण में मुगल सम्राट कौन था? इसका आंसर हो जाएगा शाहजहां। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली में जामा मस्जिद किसने बनवाई थी? इसका भी आंसर हो जाएगा शाहजहां। अगला क्वेश्चन है, सम्राट जहांगीर का पुत्र कौन था? इसका आंसर हो जाएगा शाहजहां। अगला क्वेश्चन है, सम्राट अकबर का पोता कौन था? तो इसका आंसर हो जाएगा शाहजहां। अगला क्वेश्चन है, लाहौर में शालीमार गार्डन का निर्माण किसने करवाया था? तो शाहजहां ने करवाया था। अगला क्वेश्चन है, आग, आगरा के किले के निर्माण के समय मुगल सम्राट कौन था?
तो शाहजहां था। अगला क्वेश्चन है, मयूर सिंहासन के निर्माण का आदेश किसने दिया था? तो शाहजहां ने दिया था। अगला क्वेश्चन है, लाल किले में लाहौरी गेट के निर्माण के समय मुगल सम्राट कौन था? तो उस समय मुगल सम्राट शाहजहां था। अगला क्वेश्चन है, लाल किले में मोती मस्जिद के निर्माण के समय मुगल सम्राट कौन था? तो शाहजहां था। अगला है, लाल किले में दीवाने आम के निर्माण के समय मुगल सम्राट कौन था? तो शाहजहां था। अगला क्वेश्चन है, लाल किले में दीवाने खास के निर्माण में मुगल सम्राट कौन था? तो शाहजहां था। अगला क्वेश्चन है, आगरा के किले में मोती मस्जिद के निर्माण के समय मुगल सम्राट कौन था? तो इसका आंसर हो जाएगा शाहजहां। अगला क्वेश्चन है, आगरा के किले में दीवाने आम के निर्माण के समय में मुगल सम्राट कौन था? तो शाहजहां था। अगला क्वेश्चन है, आगरा के किले में दीवाने खास के निर्माण के दौरान मुगल सम्राट कौन था? इसका आंसर हो जाएगा शाहजहां। अगला है, आगरा के किले में हौज शमसी के निर्माण के दौरान मुगल सम्राट कौन था? इसका आंसर हो जाएगा शाहजहां था। अगला क्वेश्चन है, आगरा के किले में शाह बुर्ज के निर्माण के समय मुगल सम्राट कौन था? शाहजहां था। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली में जामा मस्जिद में मोती मस्जिद के निर्माण के समय मुगल सम्राट कौन था? इसका आंसर हो जाएगा शाहजहां। अगला है, लाहौर में शाही किला के निर्माण के समय मुगल सम्राट कौन था? इसका आंसर होगा शाहजहां था। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना सन तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक हरिहर और बुक्का थे। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी थी। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य के प्रमुख शासक कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा संगम वंश, सालू वंश और तुलु वंश। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य में किस धर्म का पालन किया जाता था? तो विजयनगर साम्राज्य में हिंदू धर्म का पालन किया जाता था। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य की राजभाषा क्या थी? तो विजयनगर साम्राज्य की राजभाषा थी तेलुगु। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य का सबसे प्रसिद्ध शासक कौन था? तो कृष्णदेव राय। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य के राजस्व का मुख्य स्रोत क्या था? तो मुख्य स्रोत था कृषि। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य का प्रमुख शत्रु कौन था? तो प्रमुख शत्रु था दक्कन का सल्तनत। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य का पतन कब हुआ था? इसका आंसर हो जाएगा पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, तालीकोटा के युद्ध में विजयनगर साम्राज्य को किसने हराया था? तो दक्कन सल्तनत ने हराया था। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य पर कितने राजवंशों ने शासन किया था? तो चार राजवंशों ने शासन किया था। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य की मुख्य उपलब्धियां क्या थी? तो यहाँ की मुख्य उपलब्धियां थी कला, वास्तुकला, साहित्य और सेना। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य की मुख्य व्यापारिक वस्तु क्या थी? तो यहाँ की मुख्य व्यापारिक वस्तु थी मसाले। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य का मुख्य निर्यात क्या था? तो यहाँ का मुख्य निर्यात कपड़ा था। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य के संरक्षक संत कौन थे?
यहाँ के संरक्षक संत थे विद्यारण्य। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य के लिए शक्ति का मुख्य स्रोत क्या था? तो यहाँ का शक्ति का मुख्य स्रोत था सेना। अगला है, विजयनगर साम्राज्य की मुख्य आर्थिक व्यवस्था क्या थी? तो यहाँ की मुख्य आर्थिक व्यवस्था थी सामंती। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य पर मुख्य सांस्कृतिक प्रभाव क्या था? तो मुख्य सांस्कृतिक प्रभाव था द्रविडियन। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य की मुख्य विरासत क्या थी? तो मुख्य विरासत हम्पी थी। अगला क्वेश्चन है, भारत का अंतिम मुगल बादशाह कौन था? तो भारत का अंतिम मुगल बादशाह था औरंगजेब। अगला क्वेश्चन है, जन्म के समय औरंगजेब का दिया हुआ नाम क्या था? इसका नाम था मुहम्मद। अगला क्वेश्चन है, बादशाह बनने से पहले औरंगजेब ने कौन सी उपाधि धारण की थी? तो वाइसरॉय की उपाधि धारण की थी। अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब किस धर्म का अनुयायी था? तो इस्लाम धर्म का अनुयायी था। अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब का शासनकाल किसके लिए जाना जाता है? तो ओथ डेक्सी के शासनकाल के लिए जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब के कितने बच्चे थे? इसका आंसर हो जाएगा बहुत सारे बच्चे थे। अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब ने किस प्रसिद्ध मंदिर को तोड़ा था? तो काशी मंदिर को तोड़ा था। अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब ने अपने शासनकाल में किस विद्रोही समूह से युद्ध किया था? तो मराठों से युद्ध किया था। अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब के कौन से बेटे उसके अधिकारी बने? तो बहादुर शाह प्रथम। अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब ने कितने समय तक शासन किया था? तो उनचास साल तक शासन किया था। अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब की माता कौन थी? रदिया उद दौरानी। अगला क्वेश्चन है, पलासी की प्रथम युद्ध के दौरान बंगाल का नवाब कौन था? इसका आंसर हो जाएगा सिराजुद्दौला। अगला क्वेश्चन है, पलासी के प्रथम युद्ध में ब्रिटिश सेना का सेनापति कौन था? तो रॉबर्ट क्लाइव था। अगला क्वेश्चन है, पलासी के द्वितीय युद्ध के दौरान बंगाल का नवाब कौन था? मीर जाफर था। अगला है, पलासी के द्वितीय युद्ध में ब्रिटिश सेना का सेनापति कौन था? तो हेनरी वाटसन था। अगला क्वेश्चन है, पलासी के तीसरे युद्ध में दौरान बंगाल का नवाब कौन था? मीर कासिम था। अगला क्वेश्चन है, पलासी के तीसरे युद्ध में ब्रिटिश सेना का सेनापति कौन था? रॉबर्ट क्लाइव था। अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजों से संधि करने वाला बंगाल का प्रथम नवाब कौन था? तो मुर्शिद कुली खान। अगला क्वेश्चन है, पलासी के कुल कितने युद्ध हुए थे? तो कुल तीन युद्ध हुए थे। अगला क्वेश्चन है, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो वारेन हेस्टिंग्स। अगला क्वेश्चन है, भारत के सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले वायसराय कौन थे? लॉर्ड लिनलिथगो। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ सैंतालीस के भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम के दौरान वायसराय कौन था? तो लॉर्ड माउंटबेटन थे। अगला क्वेश्चन है, भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो चक्रवर्ती राजगोपालाचारी थे।
अगला क्वेश्चन है, भारत की प्रथम महिला गवर्नर जनरल कौन थी? इसका आंसर हो जाएगा लेडी ब्लैकवुड। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ तिरालीस के बंगाल के अकाल के दौरान वायसराय कौन था? इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड लिनलिथगो। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह के दौरान वायसराय कौन था? उस समय वायसराय थे लॉर्ड कैनिंग। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ उन्नीस के अमृतसर नरसंहार के दौरान वायसराय कौन था? तो उस समय वायसराय थे लॉर्ड चेम्सफोर्ड। अगला क्वेश्चन है, बक्सर का युद्ध कब लड़ा गया था? तो बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में लड़ा गया था। अगला क्वेश्चन है, बक्सर की लड़ाई के दौरान मुगल सम्राट कौन था? तो बक्सर की लड़ाई के दौरान मुगल सम्राट था शाह आलम द्वितीय। अगला क्वेश्चन है, बक्सर के युद्ध में ब्रिटिश सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो हेक्टर मुनरो ने किया था। अगला क्वेश्चन है, बक्सर की लड़ाई में मीर कासिम, शुजाउद्दौला और बंगाल के नवाब की संयुक्त सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो मीर जाफर ने किया था। अगला क्वेश्चन है, बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? मीर कासिम था। अगला क्वेश्चन है, बक्सर के युद्ध के समय अवध का नवाब कौन था? शुजाउद्दौला था। अगला क्वेश्चन है, बक्सर के युद्ध के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो रॉबर्ट क्लाइव था। अगला क्वेश्चन है, बक्सर के युद्ध के समय भारत में मुख्य ब्रिटिश सेना को क्या कहा जाता था? ईस्ट इंडिया कंपनी कहा जाता था। अगला क्वेश्चन है, बक्सर की लड़ाई में अंग्रेजों की सहायता करने वाला मराठा सेना का नेता कौन था? तो रघुनाथ राव। अगला है, भारत की राजभाषा क्या है? तो भारत की राजभाषा हिंदी है। अगला है, भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? तो बाघ है। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर है। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय फूल क्या है? तो कमल है। अगला है, भारत का राष्ट्रीय वृक्ष क्या है? भारत का राष्ट्रीय वृक्ष बरगद है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा कौन है? तो हिंदी है। अगला क्वेश्चन है, भारत में मुख्य धर्म का कौन सा है? इसका आंसर हो जाएगा हिंदू धर्म। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रमुख नृत्य कौन सा है? इसका आंसर हो जाएगा भरतनाट्यम। अगला क्वेश्चन है, भारतीय शास्त्रीय संगीत में प्रयुक्त होने वाला प्रमुख वाद्य यंत्र कौन सा है? तो सितार। अगला क्वेश्चन है, भारत में शास्त्रीय संगीत का प्रमुख रूप क्या है? हिंदुस्तानी। अगला क्वेश्चन है, भारत में चित्रकला का प्रमुख रूप कौन सा है? तो मुगल चित्रकला। अगला क्वेश्चन है, भारत में मूर्तिकला का रूप क्या है? तो मंदिर की मूर्ति। अगला क्वेश्चन है, भारत में वास्तुकला का मुख्य रूप क्या है?
तो मंदिर स्थापत्य है। अगला क्वेश्चन है, भारत में साहित्य का मुख्य रूप क्या है? साहित्य का मुख्य रूप है संस्कृत। अगला क्वेश्चन है, भारत में नाटक का मुख्य रूप क्या है? तो संस्कृत नाटक। अगला है, भारत में कविता का मुख्य रूप क्या है? कविता का मुख्य रूप है संस्कृत कविता। अगला है, भारत में लोक संगीत की प्रमुख रूप कौन सा है? तो भांगड़ा है। अगला है, भारत में लोक नृत्य का मुख्य रूप क्या है? तो भारत में लोक नृत्य का मुख्य रूप है भांगड़ा। अगला क्वेश्चन है, भारत में लोक साहित्य की प्रमुख रूप कौन सा है? तो प्रमुख रूप है लोक कथाएं। अगला क्वेश्चन है, भारत में लोक कला का मुख्य रूप क्या है? तो लोक चित्रकला। अगला है, भारत में पुरुषों के लिए पारंपरिक पोशाक क्या है? तो धोती कुर्ता है। अगला क्वेश्चन है, भारत में महिलाओं के लिए पारंपरिक पोशाक क्या है? साड़ी है। अगला क्वेश्चन है, भारत में गहनों का पारंपरिक रूप क्या है? तो चूड़ियां, हार, झुमके और नथ। अगला क्वेश्चन है, भारत में भोजन का पारंपरिक रूप क्या है? करी और चावल। अगला क्वेश्चन है, भारत में शादी का पारंपरिक रूप क्या है? हिंदू विवाह। अगला क्वेश्चन है, भारत में मार्शल आर्ट का पारंपरिक रूप क्या है? तो कलारी पट्टू है। अगला है, भारत में योग का पारंपरिक रूप क्या है? तो हठ योग है। अगला क्वेश्चन है, भारत में कला चिकित्सा का पारंपरिक रूप क्या है? कला चिकित्सा का पारंपरिक रूप मंडला है। अगला है, गुजरात राज्य में पुरुषों के लिए पोशाक का पारंपरिक रूप क्या है? तो कुर्ता और धोती। अगला क्वेश्चन है, गुजरात राज्य में महिलाओं के लिए पोशाक का पारंपरिक रूप क्या है? चनिया और चोली। अगला क्वेश्चन है, गुजरात राज्य में संगीत का पारंपरिक रूप क्या है? गरबा और डांडिया। अगला है, गुजरात राज्य में नृत्य का पारंपरिक रूप क्या है? गरबा और डांडिया। अगला है, गुजरात राज्य में साहित्य का पारंपरिक रूप क्या है? तो जैन साहित्य। अगला क्वेश्चन है, गुजरात राज्य में हस्तशिल्प का पारंपरिक रूप क्या है? इसका आंसर हो जाएगा पटोला साड़ी और ब्लॉक प्रिंटिंग। अगला है, गुजरात राज्य में त्यौहार का पारंपरिक रूप क्या है? तो नवरात्रि है। अगला है, पंजाब राज्य में पुरुषों की पोशाक का पारंपरिक रूप क्या है? तो पगड़ी और कुर्ता। अगला है, पंजाब राज्य में महिलाओं के लिए पोशाक का पारंपरिक रूप क्या है? सलवार कमीज। अगला है, पंजाब राज्य में गहनों का पारंपरिक रूप क्या है? चूड़ियाँ, झुमके और हार। अगला क्वेश्चन है, पंजाब राज्य में भोजन का पारंपरिक रूप क्या है? तंदूर, चिकन और नान। अगला क्वेश्चन है, पंजाब राज्य में संगीत का पारंपरिक रूप क्या है? तो भांगड़ा है। अगला क्वेश्चन है, पंजाब राज्य में नृत्य का पारंपरिक रूप क्या है? तो भांगड़ा है। अगला क्वेश्चन है, पंजाब राज्य में साहित्य का पारंपरिक रूप क्या है?
पंजाबी कविता। अगला क्वेश्चन है, पंजाब राज्य में कौन सा त्यौहार प्रसिद्ध है? तो लोहड़ी प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है, तमिलनाडु राज्य में महिलाओं के लिए पोशाक का पारंपरिक रूप क्या है? तो साड़ी है। अगला है, तमिलनाडु राज्य में भोजन के रूप में क्या खाया जाता है? तो डोसा और इडली। अगला क्वेश्चन है, तमिलनाडु राज्य में नृत्य का पारंपरिक रूप क्या है? भरतनाट्यम। अगला क्वेश्चन है, तमिलनाडु राज्य में साहित्य का पारंपरिक रूप क्या है? तमिल कविता। अगला है, तमिलनाडु राज्य में हस्तशिल्प का पारंपरिक रूप क्या है? तो तंदौर चित्रकला और कांस्य मूर्तिकला। अगला क्वेश्चन है, तमिलनाडु राज्य में त्यौहार का पारंपरिक रूप क्या है? तो पोंगल है। अगला क्वेश्चन है, केरल राज्य में महिलाओं के लिए पोशाक का पारंपरिक रूप क्या है? तो साड़ी है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? इसका आंसर हो जाएगा डॉक्टर बी आर अंबेडकर। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की राजभाषा कौन सी है? तो हिंदी है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कितने भाग हैं? तो 22 भाग हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में अब तक कितने संशोधन किए जा चुके हैं? तो 105 संशोधन। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा संसद के ऊपरी सदन में अधिकतम कितने सदस्य नियुक्त किए जा सकते हैं? तो 250 सदस्य। अगला क्वेश्चन है, भारत में आपातकाल की स्थिति घोषित करने की शक्ति किसके पास है? तो भारत के राष्ट्रपति के पास। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु की आवश्यकता क्या है? तो 35 वर्ष। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी के कितने सदस्य हैं? इसका आंसर हो जाएगा बावन। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा के सदस्य के लिए कार्यकाल की लंबाई क्या है? छः वर्ष। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा के सदस्य के लिए कार्यकाल की लंबाई क्या है? तो पाँच वर्ष है। भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने की शक्ति किसके पास है? लोकसभा और राज्यसभा के पास। राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तीस वर्ष। अगला है, लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो पच्चीस वर्ष। अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति के लिए कितने सदस्य निर्वाचक मंडल बनाते हैं? संसद के दोनों सदनों और राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। अगला है, भारत में कुल कितने राज्य हैं? अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश। अगला है, भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकारों की गारंटी है? छह मौलिक अधिकारों की गारंटी है। भारतीय संविधान का आधिकारिक आदर्श वाक्य क्या है? सत्यमेव जयते, सदा सत्य की विजय होती है। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा में अधिकतम कितने सदस्यों की नियुक्ति की जा सकती है? पाँच सौ बावन सदस्यों की। अगला क्वेश्चन है, भारत में किसी राज्य की विधानसभा में अधिकतम कितने सदस्यों की नियुक्ति की जा सकती है? 500। अगला क्वेश्चन है, भारत में किसी राज्य की विधान परिषद में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो 250। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो डब्ल्यू सी बनर्जी। अगला है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दो बार अध्यक्ष बनने वाले पहले भारतीय कौन थे? दादा भाई नौरोजी थे। अगला है, तीन बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाले पहले भारतीय कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाले पहले मुस्लिम कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी। अगला अगला है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? इसका आंसर हो जाएगा एनी बेसेंट। अगला है, चार बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाले भारतीय कौन थे? तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी थे। अगला क्वेश्चन है, भारत के प्रधानमंत्री बनने वाले पहले भारतीय कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे। अगला क्वेश्चन है, भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। अगला है, सरकार में कैबिनेट पद संभालने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो राजकुमारी अमृता कौर थी। अगला है, भारत का गवर्नर जनरल पहनने वाला पहला भारतीय कौन था? तो सी राजगोपालाचारी थे। अगला क्वेश्चन है, केरल के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? इसका आंसर हो जाएगा ई एम एस नंबूदरीपाद। अगला क्वेश्चन है, तमिलनाडु के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? सी एन अन्नादुरई। अगला है, आंध्र प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो नीलम संजीव रेड्डी थे। अगला क्वेश्चन है, पश्चिम बंगाल के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? विधानचंद्र राय। अगला क्वेश्चन है, बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो कृष्ण बल्लभ सहाय। अगला है, पंजाब के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो गोपीचंद भार्गव थे। अगला क्वेश्चन है, उड़ीसा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? हरे कृष्ण महताब। मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? रविशंकर शुक्ल। अगला है, राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? हीरालाल शास्त्री। अगला क्वेश्चन है, गुजरात के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? जीवराज नारायण मेहता। अगला है, संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष बनने वाले पहले भारतीय कौन थे? विजय लक्ष्मी पंडित। अगला है, भारत के मुख्य न्यायाधीश बनने वाले पहले भारतीय कौन थे? एच जे कानिया। अगला है, भारत के मुख्य न्यायाधीश बनने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो लीला सेठ। अगला है, भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे?
सी राजगोपालाचारी। अगला है, नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो रविंद्रनाथ टैगोर। अगला है, नोबेल पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? मदर टेरेसा थी। अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? अमर्त्य सेन। अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? अभिजीत बनर्जी। अगला क्वेश्चन है, भौतिकी में नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? सी वी रमन। अगला क्वेश्चन है, भौतिकी में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो इसका आंसर हो जाएगा, अभी तक किसी भी भारतीय महिला को भौतिकी में नोबेल पुरस्कार नहीं मिला है। अगला है, चिकित्सा में नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? हरगोविंद खुराना। अगला क्वेश्चन है, चिकित्सा में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो इसका भी आंसर हो जाएगा, अभी तक किसी भी भारतीय महिला को चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार नहीं मिला है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको पसंद आया होगा। इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।